नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities, मैं हूं आपके साथ सौरभ राज। अगले साल लोकसभा के चुनाव होने हैं। नरेंद्र मोदी की नज़र बिहार के ऊपर है क्योंकि बिहार में नीतीश कुमार हैं। एनडीए का समीकरण क्या होगा, महागठबंधन का समीकरण क्या होगा, कौन कितने सीटों पे किस गठबंधन से लड़ेगा, इसके ऊपर विस्तार से बात करेंगे। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट ज्ञानेश्वर हैं। बिहार नरेंद्र मोदी के सबसे टॉप प्रायोरिटी में रहेगी। कितने सीटों पे एनडीए में बीजेपी लेगी, महागठबंधन में कौन कितने सीटों पे लड़ेगा?
देखिए, ये तो बिल्कुल आपने सही कहा कि बिहार पर सबसे अधिक नजर है क्योंकि बिहार से नफा नुकसान दोनों की संभावनाएं हैं।
जी। जी।
और एनडीए की हम बात कर लें तो एनडीए में आपको मालूम है कि नई परिस्थितियां बनी, अब बिहार में महागठबंधन बन गया, सिर्फ नीतीश कुमार नहीं है, उनके साथ लालू यादव और तेजस्वी यादव भी है।
जी। जी।
लेकिन पहले हम बात कर लें एनडीए की। देखिए, मेरी स्पष्ट मान्यता है और बीजेपी के भीतर से जो आंतरिक स्रोत है, आगे क्या होगा मैं इस बात की गारंटी नहीं दे सकता अभी, लेकिन अभी जो तैयारी है, बीजेपी साफ तौर पर 40 में से 32 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती है।
जी। जी।
32 से एक सीटें नीचे नहीं, 32 से एक सीटें अधिक हो सकती है। और जो सहयोगी हैं और जो सहयोगी होना चाहते हैं, उन्हें स्पष्ट कह दिया गया है कि आपको हमारी शर्तों पर आना होगा, क्योंकि बीजेपी का मानना यह है कि लोकसभा चुनाव में वोट जो है वो सिर्फ और सिर्फ नरेंद्र मोदी के नाम पर मिलता है, बाकी फैक्टर गौण हो जाते हैं। नरेंद्र मोदी का नाम इतना बड़ा है कि बाकी सारे फैक्टर काम नहीं करते हैं, उस, उसी नाम से जीत और हार लिखी जाती है। फिर बीजेपी का कहना है कि आप 2019 की बात मत कीजिए, जब Chirag पासवान को छह सीटें दी गई थी, तो 2014 की बात मत कीजिए, जब UpendraKushwaha को भी सीटें दी गई। तो कहना यह है कि देखिए, नीतीश कुमार के साथ जब हम 2019 में थे तो नीतीश कुमार का एक कद और नीतीश कुमार की पार्टी की एक पहुंच, जो अति पिछड़ी जातियां हैं, जिन्हें बिहार में पंचफोना और पंचपनिया कहते हैं, तो वो दूसरे हालात थे।
जी।
लेकिन जब हम वहां से निकले हैं या निकाले गए हैं, तो बीजेपी अपना आधार जो है मजबूत करने का अवसर देख रही है, क्योंकि अमित शाह ने नवादा में स्पष्ट कर दिया कि 2024 भी और 2025 में बिहार में बीजेपी की सरकार भी।
जी।
तो सहयोगियों को कहा जा रहा है ज्यादा छिलन मत कीजिएगा, ठीक है ना, लेकिन यदि कीजिएगा तो फिर टाटा बाय बाय भी हो सकता है।
जी। ये भी Chirag पासवान, मुकेश Sahani, UpendraKushwaha.
नहीं, ठीक है, लेकिन आप याद कीजिए ना कि उत्तर प्रदेश में क्या हुआ था 2019 में, अपना दल दो सीटें सिर्फ मिली थी, ठीक है ना।
जी। जी।
तो बीजेपी का जो भाव है अभी, या बीजेपी का जो गुमान है वो सातवें आसमान पर है, ठीक है ना।
जी।
क्योंकि बीजेपी भी इस बात को समझ रही है कि बिहार के महागठबंधन में भी मुकेश सहनी, उपेंद्र Kushwaha और इन लोगों को सीटें देने के लिए, Chirag पासवान को सीटें देने के लिए बहुत ज्यादा वैकेंसी नहीं है।
जी। जी। महागठबंधन में भी कोई जगह नहीं है।
महागठबंधन में कहाँ वैकेंसी? महागठबंधन की यदि आप बात करना चाहते हैं तो बिहार में 40 सीटें ही है ना, 16 तो नीतीश कुमार जीते हुए हैं, 17 पर लड़े थे एनडीए से।
जी। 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 जी।
तो बिहार में क्या होगा? RJD क्या JDU से कम सीटों पर चुनाव लड़ेगा? नहीं ना। हाँ? RJD की ताकत अपनी है और नीतीश कुमार भी समझते हैं कि 17 में 16 तब जीते थे 2019 में जब मोदी के साथ थे, मोदी का नाम भी था, भाजपा का नाम भी था।
जी। जी।
अब देखिए आप इसको दो रूप में देख सकते हैं, आधा गिलास भरा हुआ आधा गिलास खाली।
जी।
कि जब नीतीश कुमार साथ थे तो 2019 में बीजेपी 17 की 17 जीत गई, लोजपा 6 की 6 जीत गई और एक किशनगंज छोड़कर बाकी JDU जीत गया।
जी। जी। JDU जीत गए। जी।
लेकिन आप यदि 2020 का विधानसभा चुनाव देखें तो बीजेपी के साथ रहते हुए भी नीतीश कुमार नंबर थ्री की पार्टी बन गए, RJD नंबर वन पार्टी बनी विधानसभा चुनाव में, ठीक है ना।
जी। जी। जी।
बहुत कम फासला रहा बीजेपी और RJD में।
जी।
लेकिन आप ऐसे समझिए कि RJD किसी भी सूरत में JDU से कम सीट नहीं लेगी। तो 16-16 की बात कर लें तो 32 हो जाता है।
जी।
JDU कहेगा हम बड़े भाई बनना चाहते हैं तो 17 की भी बात करेगा, कहेगा कि विधानसभा में आप अधिक सीटें ले लेना, क्योंकि अब करीब करीब तय है कि नीतीश कुमार महागठबंधन में ही रहेंगे।
जी। जी।
जिस तरीके से अमित शाह ने नवादा में कह दिया कि कोई वैकेंसी नहीं है, कोई एंट्री नहीं है, नीतीश कुमार और ललन सिंह के लिए दरवाजे बंद हैं।
जी। जी।
ललन सिंह ने जवाब दिया, किसी ने कहा था दरवाजा खोल कर रखने के लिए क्या?
जी। जी।
तो वैसी स्थिति में आपको यह बात समझनी होगी कि जब 16-16 ये लड़ेंगे या 17-16 होगा तो बाकी कितनी सीटें बची? 8 या 7। इसमें इनके पास कौन-कौन है? कांग्रेस। क्या सोच सकते हैं कांग्रेस को 8 सीटें मिल जाएगी?
आठ सीटें नहीं देगी
Congress को 4 से नीचे पर जाना होगा, इस बात को समझ लीजिए। और बहुत यदि हो गया तो 4 हो जाएगा, ठीक है ना। कांग्रेस की सीटें 4 से ज्यादा नहीं होने वाली है महागठबंधन में, ठीक है ना।
महागठबंधन में। जी।
क्योंकि देखिए माले है, अब माले कहाँ से?
जी।
माले आरा भी चाहती है, माले सिवान भी चाहती है, माले जहानाबाद भी चाहती है, सीपीआई है, सीपीएम है, हाँ?
जी।
हाँ? तो उनको भी एडजस्टमेंट देना होगा। हाँ? देखिए बेगूसराय को लेकर जिस फंसा है, बेगूसराय में कन्हैया कुमार पिछले बार चुनाव लड़े थे, आपको याद होगा, कन्हैया कुमार अब कांग्रेस में है, लेकिन सीपीआई सीपीएम क्या अपना राजनीतिक वजूद खत्म कर देगी?
जी।
फिर जीतन राम मांझी आज की तारीख में जीतन राम मांझी दो सीटों की मांग करेंगे, लेकिन समझौता करना पड़ेगा एक सीट पर, और यदि नहीं करेंगे तो वे बीजेपी की ओर भागने की भी कोशिश करेंगे, लेकिन वहां भी वैकेंसी नहीं है।
जी। जी।
इसलिए इस बात को समझना होगा कि वैकेंसी उधर भी नहीं है, वैकेंसी नहीं है।
कहीं नहीं है वैकेंसी। जी।
तो ये जो तीनों बीजेपी एनडीए अलायंस में बत्तीस से कम सीटों पर चुनाव नहीं लड़ना चाहेगी और पशुपति पारस और चिराग पासवान की सीटें जोड़ कर देखी जाएगी, ठीक है ना।
नहीं लड़ेगी। जी।
पशुपति पारस के कितने सांसदों का टिकट कटेगा, कितने का वो बचा पाएंगे, यह समझने और देखने की बात है।
जी। जी।
या फिर पशुपति पारस के कितने सांसद महागठबंधन की ओर चले जाएंगे, क्योंकि पशुपति पारस के कई सांसद महागठबंधन में भी बातचीत किए हुए हैं और पशुपति पारस के कई सांसद बीजेपी से भी चुनाव लड़ना चाहते हैं, क्योंकि यह सच है कि बिहार में जो पासवान का वोट है वो चिराग पासवान के साथ है।
जी। जी। पारस पारस जी के साथ नहीं है।
नहीं, पशुपति पारस, देखिए पशुपति पारस रामविलास पासवान के भाई थे और रामविलास पासवान के लिए सारा काम करते थे और रामविलास पासवान का उत्तराधिकारी चिराग पासवान बने हुए स्वभाव में कितने अच्छे हैं कितने बुरे हैं इस बात में हम नहीं फंसना चाहते हैं।
जी।
लेकिन बिहार की जनता या देश की जनता बाप का उत्तराधिकारी बेटे को ही मान लेती है।
जी। जी।
अब देखा ही आपने कल दो दिनों पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था, पशुपति पारस ने चिराग पासवान का नाम सुनते ही कैसे भड़क गए थे।
जी। जी।
तो ये तमाम सारी चीजें हैं, लेकिन वैकेंसी नहीं है और दोनों ही गठबंधन में सहयोगी दलों को, इसलिए आप देख रहे हैं कई सहयोगी दल इधर भी उधर भी पत्ता नहीं खोल रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है, ठीक है ना, किसी को बाई मिल जा रहा है, किसी को जेड मिल जा रहा है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हाँ, और आपने देखा ही सम्राट चौधरी को अध्यक्ष बना दिया गया।
जी। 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 कंफर्मेशन नहीं है। जी।
तो ये सारी स्थितियां परिस्थितियां हैं और इन स्थितियों परिस्थितियों में समझना होगा कि बिहार में क्या माहौल बनता है और आगे भी हम लोग इस पर चर्चा करते रहेंगे।
जी। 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 चलिए, तो अब देखना जी अब देखना अहम होगा कि क्या एनडीए अपने सहयोगियों को कितना सीटें देती है और महागठबंधन में भी कौन कितनी सीटों पे लड़ेंगे, देखना दिलचस्प होगा।
हम्म, हम्म।
अभी तक live cities को यूट्यूब पे सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Facebook पे भी लाइक कीजिएगा और Twitter पे भी हमें फॉलो कीजिएगा। धन्यवाद।